सिवनी मालव कारागार में उस समय हड़कंप मच गया जब एक कैदी के जयर खाने की जानकारी जेल प्रशासन को मिली पहले तो कैदी का जेल के अंदर ही इलाज किया गया लेकिन जब उसकी हालत नाज़क होने लगी तो डौक्टर के द्वारा आरोपी को अस्पताल में भरती करने की सलाह दी जिसके बाद जेल में मौजूद पुलिस वालों ने उसे तकाल अस्पताल में भरती कराया जहां डौ दोक्टरों ने उसका इलाज शुरू गत्रात्मिक उप्चार के बाद आरोपी की हालत विगर्ती देखों से जिलाचे के चाल रहफद कर दिया गया दो परकरण में मानने न्याले द्वारा जमानत भी दे दी गई है किन्तु इसके परिजनों द्वारा जमानत ना भरवाने से ये छूपद था और ये जेल परसासन पर अनुची दबाव बनाने के लिए दिनांग तक 30, 11, 17 को जैसा कि यहां के मैं तो था नहीं यहां पर करमचारियों द्वारा बताए गया है कि सफाई कर्मी द्वारा जब सोचालेयों की फिनाईल से सफाई करने के बार खाली सीसी को प्लास्टिक की घुड़े पे फेक दिया था उसमें दो चार बुंत जो भी फिनाईल बचा हो उसमें इसने पानी मिला के और सायम काल लाकब लगने के पूरव इसने फिनाईल पी लिया और लाकब लगने के आदे घंडे बाद ये बता रहा है ड्यूटि पे तैनाइफ करमचारी को कि मैने फिनाईल पी लिया है और मेरे कुल्टी जैसी हो रही है ून्हょन उन्होंने उसे बाहर निकाला लाकब खुल के और डाक्टर डेसी चोबे जो हमारे जेल के अल्सकाली चिकितसक है उन्हें ततकाल सुचना दी गई वह ततकाल आ भी जाए फिर उनके द्वारा यह बोला गया कि इसे अपन सामुदाइक स्वासकेंद्र भेज दे चुकि मालवा भीजा गया जहां पर इसका उच्चार किया जा रहा था मुल्जिम जेल पर यह इसका एक अनुचित दवाव बलाने का प्रियास इसने किया ना ही इसके साथ किसी प्रकार की कोई हिंसक घट ना ही कुछ और यह इस पुरू में भी पुलिस कस्टडी में भी इसने इसके प्रकार किसके करते हैं